तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Get Update में। ठीक है, तो हमने लास्ट वीडियो में हमने M S T C A T M C A के प्रोविजनल मेरिट लिस्ट के बारे में डिस्कस किया था। ठीक है, आज हम इस वीडियो में एम सी ए के जो एप्लीकेशन फॉर्म करना है, आपको कुछ मार्क्स में, आपके नेम्स में या कुछ भी एनी करेक्शन आपके एप्लीकेशन फॉर्म में है तो, तो आप अभी अपना करेक्शन कर सकते हैं। ठीक है, तो वो करेक्शन किस तरीके से कर सकते हैं इसी के बारे में आज हम देखने वाले हैं। ठीक है, सी ई टी के पोर्टल के ऊपर जाएंगे, यहाँ से एम सी ए का कोर्स आपको सिलेक्ट कर देना है। ओके, उसके बाद इस तरीके से आपके सामने कुछ इंटरफेस खुल के आता है। ठीक है, जिन लोगों ने प्रोविजनल मेरिट लिस्ट डाउनलोड नहीं किए, चेक नहीं किए, तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, और उस प्रोविजनल मेरिट लिस्ट को किस तरीके से एनालाइज करना है, किस तरीके से समझना है, इसके ऊपर हमने एक वीडियो ऑलरेडी बनाया है, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ठीक है, तो अभी हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से करेक्शन कर सकते हैं हमारे एप्लीकेशन फॉर्म में। मे बी बहुत सारे स्टूडेंट्स का करेक्शन है उनके एप्लीकेशन फॉर्म में। ठीक है, तो उनके लिए यहाँ पे एक ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। ठीक है, तो आपको सिंपली करना कुछ नहीं, आपका रजिस्टर Candidate लॉगिन करना है फर्स्ट ऑफ ऑल। ठीक है, जो अभी आपका एप्लीकेशन आईडी है, पासवर्ड है, उसको आपको फिलअप कर देना है प्रॉपरली और लॉगिन कर देना है। ठीक है, उसके बाद जो भी आपकी करेक्शन है, जो भी अभी मिस्टेक्स है एप्लीकेशन फॉर्म में, वो आप करेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से आपको जाना है नीचे। ठीक है, तो यहाँ से आपको देख रहा होगा सबमिट ग्रेवियंस करके। ठीक है, तो यहाँ से आपको करेक्शन को रिमूव कर सकते हैं अपने, यहाँ से आप करेंगे सिलेक्ट। ठीक है, उसके बाद यहाँ से आपको इस तरीके से इंटरफेस खुल के आएगा। ठीक है, तो सिलेक्ट ग्रेवियंस टाइप, ठीक है, मतलब क्या आपके मिस्टेक से आपके एप्लीकेशन फॉर्म में यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे कि आपको बड़ी सी लंबी सी लिस्ट दिखेगी। ठीक है, तो यहाँ पे एक बड़ी सी लंबी सी यहाँ पे लिस्ट है। ठीक है, जो भी आपका एप्लीकेशन फॉर्म में मिस्टेक्स है, डॉक्यूमेंट्स, जो भी आप राइटिंग वर्क में जो भी आपकी मिस्टेक्स है, तो यहाँ से आपको चूज़ कर देना इस तरीके से। ओके, ठीक है, तो इस तरीके से आपको चूज़ कर देना है जो भी आपका है। ठीक है, तो यहाँ पे बहुत सारी लंबी लिस्ट है, अगर आपको जो भी आपकी लंबी लिस्ट है, जो भी आपका करेक्शन है, ठीक है, वन टू थ्री फोर जो भी है, यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, ओके, वन मिनट, हम्म, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे जो जो आपकी मिस्टेक्स है जिस डॉक्यूमेंट के बारे में, जिस एप्लीकेशन के बारे में, जिस करेक्शन के बारे में, इसको आपको डिटेल में इसको इंटर कर देना है आपकी इंफॉर्मेशन। ठीक है, इस इस कॉलम में इसी जगह हमारे मिस्टेक्स हुई है। ठीक है, उसके बाद जो भी अगर डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कुछ मिस्टेक्स होती है तो यहाँ से आप उस डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। ठीक है, वैसे कोई नीड ही नहीं है डॉक्यूमेंट अपलोड करना, अगर डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कुछ करेक्शन करना है तो यहाँ से आपको डॉक्यूमेंट को अपलोड करना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ सबमिट ग्रीवेंस करेंगे। ठीक है, तो वो आपका ग्रीवेंस आपको सिक्योरिटी सेंटर के पास भेजा जाता है। ठीक है, उसके बाद यहाँ से आपको चेक करते रहना है, ये क्या दो दिन में आपको जो भी प्रॉब्लम्स है उसके बारे में आपको अपडेट यहाँ से आपको मिल जाता है। ठीक है, अगर आपका ग्रीवेंस करेक्ट होता है, आपकी करेक्शन को रिमूव किया जाता है, तो यहाँ से आपको ग्रीवेंस स्टेटस दिख जाता है। ठीक है, तो सिंपल सी प्रोसेस है आपको आपके एप्लीकेशन फॉर्म में करेक्शन करने के लिए। ठीक है, तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.